इससे पीछे वाले वीडियो में हम लोग चर्चा किए थे Coulomb's law चार्ज। इस वीडियो में हम लोग बेसिकली बात करेंगे लिमिटेशन ऑफ Coulomb's law पर, प्रिंसिपल ऑफ superposition पर and Coulomb's law in vector form पर। इस टॉपिक पर, इस तीनों टॉपिक पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम लोग का जो बात रहा देखना है वह है limitation of Coulomb's law. Limitation of Coulomb's law नाम से ही पता चल रहा है Coulomb's law के, यानी कूलम के नियम के लिमिटेशन, लिमिटेशन के मतलब सीमा, यानी इसको हम लोग कह सकते हैं कि बैक ड्रॉ, यानी ड्रॉबैक जिसको कहते हैं वही। अब उसके बाद इसमें लिमिटेशन ऑफ Coulomb's law पूछा जाता है कहीं कहीं पर, इसलिए इसको देख लेना जरूरी है। अब हम बात करते हैं लिमिटेशन ऑफ Coulomb's law के। लिमिटेशन ऑफ Coulomb's law का पहला पॉइंट कहता है it is a applicable only for point charge, यानी Coulomb's law जो होता है वह मात्र बिंदु चार्ज के लिए, यानी पॉइंट चार्ज के लागू होता है। बड़ा डिस्क्रीट चार्ज होगा, बड़ा चार्ज होगा उस पर लागू नहीं होगा, कंटिन्यूअस चार्ज होगा और वह पॉइंट टाइप का नहीं होगा तो उस पर लागू नहीं होगा। उसके बाद सेकेंड में क्या कहता है, it is applicable only for pair of charge, यानी यह डबल चार्ज, दो चार्ज के बीच लागू हो सकता है, सिंगल चार्ज के लागू नहीं होता है। जैसे कि हम कंघी से पेपर को जो, यानी कंब को जब रगड़े थे बाल से, या कलम को जब रगड़े थे, वो छोटे छोटे टुकड़े को जब वह अट्रैक्ट करता है तो उस पर कितना बल लगेगा, वहां पर यह लागू नहीं करेगा। मात्र यह जोड़े आवेश के लागू होता है, पेयर चार्ज के लागू होता है, सिंगल चार्ज के लागू नहीं होता है। It is applicable only for single medium between two charge, यानी दो चार्ज होगा, दो चार्ज के बीच अगर Q1 है, यहाँ पर Q2 है, तो इसके बीच अगर जे सिंगल मीडियम होगा, एयर होगा तब सिर्फ लग सकता है, या सिर्फ वाटर होगा तो लग जाएगा। कुछ दूर में एयर हुआ, कुछ दूर में वाटर होता है, यह लागू नहीं होगा, वहाँ पर यह फ्लॉप कर जाएगा, इसीलिए इसको लिमिटेशन में हम लोग रखते हैं। अब आगे चलते हैं, एक क्वेश्चन देखते हैं लिमिटेशन ऑफ Coulomb's law पर। एक क्वेश्चन आ गया, उस क्वेश्चन को हम लोग चर्चा कर लेते हैं। If force between the two charge, यानी दो, यदि दो चार्ज के बीच का force in air is equal to बराबर होता है किस, इन मीडियम यानी माध्यम में, यानी माध्यम में तथा एयर में दोनों में टू पॉइंट चार्ज के बीच फोर्स का वैल्यू सेम है, देन तो फाइंड रिलेशन बिटवीन देम, उसके बीच संबंध निकाले। तो मान लेते हैं इसको सोल्व करना है, तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पर ये Q1 चार्ज लिए है, यह Q2 चार्ज लिए है, यह डी ए इन एयर माने, यहाँ पर एयर मान लिए, यहाँ पर Q1 चार्ज लिए, यहाँ पर Q2 चार्ज लिए हैं, यहाँ पर भी मीडियम मान लिए हैं, मीडियम इप्सिलॉन आर इसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, एयर का इप्सिलॉन आर का वैल्यू आप लोग को मालूम होता है कितना होता है वन। उसके बाद इसमें डी इन मीडियम मान लिए हैं।
अब बात करें तो force in air F A बराबर, हम लोग सबसे पहले फोर्स का बात करेंगे तो ELECTROSTATICS में फोर्स पढ़े थे एफ बराबर, एफ बराबर पढ़े थे के क्यू वन क्यू टू बटे R square, K Q one Q two बटे आर स्क्वायर, उसी का बात उस फार्मूला पर रखेंगे तो एफ बराबर एफ एयर, एयर बराबर एफ इन एयर बराबर जो हो जाएगा वन बटे four pi epsilon naught, epsilon R air के लिए वन होता है इसलिए यहाँ पर वन डाल दिए। उसके बाद Q one Q two, Q one Q two बटे डी इन एयर का स्क्वायर। उसी प्रकार से सिमिलरली हम लोग फोर्स इन मीडियम में बात करेंगे, फोर्स इन मीडियम में तो वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, इस मीडियम का एप्सिलॉन आर का वैल्यू जो दिया है एप्सिलॉन आर मान देंगे, Q one Q two same है, क्यू वन क्यू टू बटे डी इन मीडियम का स्क्वायर। उसके बाद अब F in air according to statement question का जो कहता था, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर बात किया जाए तो हम लोग को जो कहा गया है कि फोर्स इन एयर का वैल्यू जो है फोर्स इन मीडियम का, तो ये दोनों फोर्स एक दूसरे के कौन सी होगा, बराबर होगा, इसलिए हम लोग डाल सकते हैं वन बटे four pi epsilon naught Q one Q two बटे डी ए का स्क्वायर बराबर ई फोर्स का वैल्यू डालेंगे तो इसका कितना वन बटे four pi epsilon naught epsilon R Q one Q two बटे डी डी एम का स्क्वायर। यहाँ से कैंसिल करेंगे तो क्यू वन से क्यू वन कट जाएगा, क्यू टू से क्यू टू कट जाएगा, क्यू वन से क्यू वन, क्यू टू से क्यू टू कट जाएगा, वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट से वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट कट जाएगा। उसके बाद बच जाएगा यहाँ पर तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, इस साइड को इस साइड जाने देंगे, इस साइड को इस साइड जाने देंगे, तो डी इन एयर बराबर D in medium into epsilon R, D in air बराबर रूट अंडर, इधर से स्क्वायर हटाएँ डी एयर पर से तो इधर का root under epsilon R D M square. अब देखिए स्क्वायर है तो इसे बाहर कर देंगे तो हम लोग डी एम स्क्वायर को जब रूट से बाहर निकालेंगे तो डी एम निकल जाएगा, रूट अंडर एप्सिलॉन आर, यानी डी इन एयर बराबर D in medium into root under epsilon R dielectric constant. जैसे एक क्वेश्चन इस पर न्यूमेरिकली देख लिया जाए तो दिया हुआ है क्वेश्चन कि गिवन डी इन मीडियम बराबर एट मीटर है, एप्सिलॉन आर उस मीडियम का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वह फोर है, और डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट परावैद्युतांक है वह कितना है, चार है, और डी इन एयर, एयर में कितना होगा अगर जो दोनों में फोर्स बराबर होता है तो, तो फिर हम लोग जानते हैं डी इन एयर बराबर D in medium epsilon R, यहाँ से वैल्यू डाल देंगे तो हम लोग को निकलता है सोलह मीटर। अब बात करेंगे हम लोग इससे रिलेटेड और क्वेश्चन पर, तो हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर दो मीडियम है। जैसे यहाँ पर चर्चा करेंगे कि दो मीडियम है, यहाँ पर यह क्यू वन चार्ज है, क्यू टू चार्ज है, यहाँ पर इतना दूर में कोई सब्सटेंस रखा हुआ है, इसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो दिया हुआ है वह एप्सिलॉन आर दिया हुआ है, इसका मोटाई जो दिया हुआ है टी दिया हुआ है, इसका यहाँ से यहाँ तक मोटाई दिया हुआ है कितना दिया हुआ है टी, और यहाँ से टोटल दूरी यहाँ से यहाँ तक ले डी दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है डी, डी दिया हुआ है। तो अब हम यहाँ पर इसका क्वेश्चन जब बनाएँगे इसके बीच फोर्स कितना लगेगा, तो एफ बराबर एफ बराबर वन बटे four pi epsilon naught Q one Q two, Q one Q two, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब आर में चेंज हो जाएगा, पहले एयर या मीडियम रहता था तो सिंगल डाल देते थे, लेकिन अब ऐसा बात नहीं है। तो टोटल डिस्टेंस लिखेंगे तो टोटल डिस्टेंस डी माइनस जितना रहेगा, तो ये कितना था तो टी, तो टी यहाँ तक हो गया तो घट गया। अब इसका दूरी एयर में इक्विवेलेंट जो यहाँ पर टी लिए थे उसका एयर में कितना दूरी होगा, तो अभी थोड़ा देर पहले रिलेशन पूरे थे, डी इन एयर बराबर, डी इन एयर बराबर टी इंटू इप्सिलॉन आर। तो यह दूरी जो इक्विवेलेंट होगा, यहाँ का दूरी जो देख रहे हैं यहाँ का, यह दूरी किसके इक्विवेलेंट के बराबर होगा, तो डी माइनस टी कर दिए तो एयर वाला यह दूरी निकल गया। अब इसका दूरी लिखना है तो वह हो जाएगा plus T into root under epsilon R. Of course आप समझ गए होइएगा। अब उसी प्रकार से सिंगल मीडियम था वहाँ पर तो सिंपल फार्मूला लगता था, डबल मीडियम हुआ तो इस प्रकार से फार्मूला दिए। अब ट्रिपल मीडियम, जैसे इस फिगर में देखिए, इस फिगर में बात करेंगे तो इसमें ट्रिपल मीडियम है। ट्रिपल मीडियम में आपको दिखा दिया जाए कि यहाँ पर चार्ज क्यू वन है, यहाँ पर चार्ज क्यू टू है, यहाँ पर चार्ज क्यू टू है और इसके बीच की दूरी टोटल डी है। तो सिमिलरली उसी प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन करेंगे, फार्मूला निकालेंगे तो एफ बराबर वन बटे four pi epsilon naught Q one Q two, यहाँ तक कोई चेंज नहीं। उसका टोटल डिस्टेंस डी है तो डी लिख देंगे, माइनस ये दोनों डिस्टेंस को घटा देंगे तो T one minus T two और दोनों घटा दिए प्लस अब इसका जो होगा इस मीडियम का वह एयर में इक्विवेलेंट डिस्टेंस होगा तो इस फार्मूला से डाल देंगे तो डी इन एयर बराबर T into root under epsilon R, तो T into root under epsilon R one वाला डाल देंगे, सिमिलरली यह वाला डाल देंगे तो इस प्रकार से यह होल स्क्वायर कर देंगे तो यह फार्मूला बन गया। अब देखते हैं अगला टॉपिक है प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, जो कि बिहार बोर्ड में बेसिकली हमेशा पूछा जाता है। प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन यानी कहीं भी देखा जाए तो इस टॉपिक को आपको पूछ लिया जाएगा, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। सुपरपोजिशन या अध्यारोपण के सिद्धांत, principle of principle of superposition का हिंदी जो हो जाएगा हो जाएगा अध्यारोपण का सिद्धांत। अध्यारोपण का सिद्धांत क्या कहता है, अगर ये किसी मीडियम में या कहीं भी तीन से अधिक चार्ज है, चार से अधिक चार्ज है, पाँच से अधिक चार्ज है, तो फिर वहां पर Coulomb's law कैसे काम करेगा सबके साथ, तो इसको देखने के लिए हम लोग को पढ़ना पड़ता है principle of superposition. Principle of superposition सबसे पहले प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन में स्टेटमेंट को हम लोग चेक कर लेते हैं। स्टेटमेंट क्या कहता है इसको देख ले थोड़ा। क्या कहता है, the force acting on one point charge due to another point charge, यानी एक बिंदु आवेश पर, वन पॉइंट चार्ज, एक बिंदु आवेश पर जो फोर्स कार्य करता है due to another point charge, दूसरे पॉइंट चार्ज के, इज इंडिपेंडेंट, स्वतंत्र होता है और presence and position of third charge, यानी तीसरे आवेश के उपस्थिति तथा स्थान से स्वतंत्र होता है। इंडिपेंडेंट के मतलब स्वतंत्र, यानी उस पर निर्भर नहीं करता है। फिर से बता दिया जाए कि मान लेते कि यहाँ पर एक पॉइंट चार्ज क्यू वन है, एक पॉइंट चार्ज क्यू टू है, एक पॉइंट चार्ज क्यू थ्री है, तो यहाँ पर क्यू वन चार्ज पर जो फोर्स लगेगा क्यू टू के कारण वह तीसरे के उपस्थिति और स्थान पर निर्भर नहीं करेगा। यही ये स्टेटमेंट कर रहा है। फिर से एक बार पढ़ लिया जाए, क्या कहता है, the force acting on one point charge, force acting on a point charge due to another point charge, एक बिंदु आवेश पर कार्य करने वाला due to another point charge, दूसरे आवेश के कारण, इज इंडिपेंडेंट स्वतंत्र होता है of presence and position of third charge, तीसरे आवेश की उपस्थिति तथा स्थान से। स्टेटमेंट सेकेंड को ऐड किया जाए तो क्या कहता है, the resultant force acting on point charge is equal to vector sum of all forces acting on that point charge individually. जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर एक चार्ज Q1 माने थे, यहाँ पर चार्ज Q2 माने थे, यहाँ पर चार्ज Q3 माने थे, तो Q1 पर Q2 के कारण भी फोर्स लगेगा, Q3 के कारण भी फोर्स लगेगा, तो इस पर टोटल फोर्स कितना लगेगा Q1 पर, तो इसके कारण जो फोर्स लगेगा उसका सम और इसका सम, ये दोनों का वेक्टर सम जो होगा वही रिजल्टेंट फोर्स इस पर लगने वाला टोटल फोर्स होगा। इसी स्टेटमेंट को फिर से दोहरा देते हैं, the resultant force acting on point charge यानी पॉइंट चार्ज पर लगने वाला कुल परिणामी बल इज इक्वल टू बराबर होता है vector sum of all forces, सभी फोर्सेस के जोड़ के बराबर, एक्टिंग और that point charge individually यानी उस पर लगने वाला बल के। जैसे फिगर में दिया हुआ है, अभी फिगर में समझाया, फिर से एक फिगर ले लेते हैं। यहाँ पर पॉइंट चार्ज Q1 है, यहाँ पर Q1 charge डाल दिए, यहाँ पर Q2 डाल दिए, यहाँ पर Q3 डाल दिए। तो Q1 के कारण लगने वाला फोर्स यहाँ पर F1 मान लेते हैं, यहाँ पर इस Q2 के कारण लगने वाला फोर्स F2 मान लेते हैं, यहाँ पर इसके कारण लगने वाला फोर्स F3 मान लेते हैं। तो तीनों के वेक्टर सम कर देंगे तो इस Q पर लगने वाला टोटल चार्ज के बराबर हो जाएगा, जो कि यहाँ पर दिया हुआ है, यानी F बराबर F1 plus F2 plus F3। जैसे पांच को चार्ज आता पांचों जोड़ देते, छह ठो रहता तो छह जोड़ देते, जितना चार्ज रहता सभी को जोड़ देते हैं। अब इस पर एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। क्वेश्चन समेट सिमेट्री जानते ही होइएगा, उसका यूज भी करेंगे हम लोग। क्वेश्चन जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर चार्ज क्यू वन क्यू है, यहाँ पर भी चार्ज क्यू है, यहाँ पर भी चार्ज क्यू है, बट सबका नेचर देख लेते हैं थोड़ा। यह प्लस चार्ज है, ये भी प्लस चार्ज है, लेकिन ये माइनस चार्ज है। तो Coulomb's law से बात करेंगे तो इस जगह फोर्स का मैग्नीट्यूड निकल जाएगा। और डायरेक्शन का बात करें तो डायरेक्शन के बारे में हम लोग सोच लेते हैं। जैसे यहाँ पर प्लस चार्ज है, यहाँ पर प्लस चार्ज है, तो प्लस प्लस को रिपेल करेगा कि अट्रैक्ट करेगा, तो रिपेल करेगा। तो इस पर टोटल फोर्स हमको निकालना है, तो इस पर काम करेंगे तो यह इस फोर्स इसको इधर रख लेगा, तो इसको मान लेते हैं एफ वन। अब उसी प्रकार से यहाँ पर माइनस चार्ज है, यहाँ पर ये माइनस चार्ज है, या कौन सी है प्लस चार्ज है, माइनस चार्ज है, प्लस चार्ज है, तो माइनस प्लस को खींचेगा, इसलिए इस पर फोर्स निकालना है तो इसको यह खींचेगा अपने तरफ, तो इसको एफ टू मान लेते हैं। यानी इसके क्यू प्लस क्यू के कारण माइनस क्यू के कारण प्लस क्यू के कारण माइनस क्यू के कारण इस पर टोटल फोर्स लगेगा, उसको निकालना है। तो एक फोर्स इधर खींच रहा है, एक फोर्स इधर खींच रहा है, तो जो रिजल्टेंट फोर्स होगा दोनों के वेक्टर सम के बराबर होगा। तो ट्रेंगल लॉ या पैरेललोग्राम लॉ कोनो लॉ से देख सकते हैं, तो यहाँ पर सुटेबल होगा पैरेललोग्राम लॉ से। तो एक वेक्टर इधर खींच रहा है, एक वेक्टर इधर खींच रहा है, तो पैरेललोग्राम लॉ जो वेक्टर इलेवेंथ में पढ़े थे उसके एडिशन से देखा जाए तो इसका डायगोनल होगा वह इसके रिजल्टेंट के बराबर होगा। तो एफ बराबर F one plus F two.
यह ट्रेंगल जो लिया गया वह ट्रेंगल है इक्विलेटरल ट्रेंगल। इक्विलेटरल ट्रेंगल का तीनों साइड बराबर होगा, तीनों कोण भी बराबर होगा, तीनों कोण सिक्सटी सिक्सटी होगा। इसका साइड ए माना हुआ है। तो इस पर अब सोल्व करना है हम लोग को इस न्यूमेरिकल का, इस पर लगने वाला टोटल फोर्स कितना होगा, तो इस पर चर्चा करना है। तो सबसे पहले एफ वन का मैग्नीट्यूड निकाला जाए तो एफ वन बराबर के क्यू वन क्यू टू बटे फोर पाई एप्सिलॉन not, इतना तक तो लिखा हुआ है, और बटे आर स्क्वायर। इस फार्मूला में फिट करें तो एफ वन का वैल्यू जो होगा वह क्या होगा, इसके इसके बीच लग रहा है, इसके इसके बीच दोनों चार्ज का वैल्यू रखेंगे तो एफ वन बराबर one Q one Q two, तो दोनों का क्यू ए क्यू चार्ज है, क्यू क्यू बट्टे फोर पाई एप्सिलॉन not, और उसके बाद आर, आर का वैल्यू इसके इसके बीच कितना लिया गया है तो सर ए लिया हुआ है तो ए डाल देंगे तो ए का स्क्वायर, तो यह हो गया वन बटे four pi epsilon naught Q square बटे ए स्क्वायर, यह एफ वन का वैल्यू आया। सिमिलरली अब एफ टू का चर्चा किया जाए तो एफ टू के लिए क्या करेंगे तो इसके इसके बीच का एफ टू है, इसको डालेंगे तो इसका जब वैल्यू डालेंगे तो एफ टू वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन not Q का वैल्यू माइनस क्यू, इसका प्लस क्यू, इस बटे डिस्टेंस, तो डिस्टेंस इसके बीच भी ए है तो ए स्क्वायर, यानी वन बटे four pi epsilon naught Q square बटे ए स्क्वायर। यहाँ पर मैग्नीट्यूड माइनस आएगा, जो कि माइनस आने का मतलब है कि अट्रैक्टिव फोर्स होगा, इससे पीछे वाले वीडियो में हम लोग चर्चा किए थे, और प्लस प्लस आएगा दोनों का प्रोडक्ट तो अब रिपल्सिव फोर्स होगा। अब मैग्नीट्यूड देखा जाए तो दोनों का सेम है, एफ वन बराबर एफ टू बराबर वन बराबर वन बटे four pi epsilon naught Q square बटे ए स्क्वायर, एफ टोटल बराबर F one plus F two, कहाँ से, तो यह हम लोग ले सकते हैं वेक्टर के सम से। अब यहाँ पर पैरेललोग्राम लॉ से देखा जाए तो हम लोग का फॉर्मूला आता है एफ बराबर वह क्या आता है, एफ बराबर एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos theta, जो कि आप लोग पढ़े होइएगा। सी बराबर root under A square plus B square plus two A B cos theta, two A B cos theta, उसी फार्मूला को यहाँ पर डाल दिए two A B cos theta. उस पर आगे जब चर्चा करेंगे तो उसी फार्मूला को सेट करेंगे तो एफ वन का स्क्वायर एफ टू का square F three plus F one two F one F two cos theta formula में सेट करें तो एफ वन का वैल्यू एफ टू के बराबर है, यहाँ से देख लिए तो एफ वन का एफ वन आने दिए, एफ टू के जगह पर एफ वन डाल देंगे, F two F one F two, और उसके बाद कॉस थीटा, थीटा का वैल्यू कितना होगा तो एक बार फिगर में चलते हैं। जैसे यहाँ पर टोटल एंगल 180 डिग्री है और यहाँ पर ई एंगल कितना है सिक्सटी है, तो इधर का एंगल कितना हो जाएगा तो 180 में से घटा देंगे तो यह बच जाएगा 120 यानी 120 डिग्री। 120 डिग्री डालेंगे तो कॉस थीटा का वैल्यू 120 डिग्री, इसको सोल्व करेंगे तो एफ वन का स्क्वायर एफ वन का स्क्वायर एफ वन का स्क्वायर एफ वन का स्क्वायर टू एफ वन का square plus two F one F one का स्क्वायर करेंगे तो एफ वन का स्क्वायर अब प्लस इंटू प्लस नहीं सॉरी इंटू हो जाएगा कॉस एक सौ अस्सी माइनस वन बाई टू होता है तो वन बाई टू डाल देंगे। इसको जब सोल्व करेंगे तो वन बाई टू से वन बाई टू कट जाएगा, यह वन बाई टू से one by two cut one by two से टू कट जाएगा, यानी माइनस में आ जाएगा। उसके बाद इस टू एफ़ वन स्क्वायर में से एक वन एफ़ फोर काट देंगे तो एफ़ वन रूट में बच जाएगा, एफ़ वन रूट में बचा। अब फिर वन एफ़ वन से रूट से बाहर निकालेंगे तो एफ़ वन हो जाएगा, यानी एफ़ बराबर एफ़ वन वन बटे four pi epsilon naught Q two बट्टा Q square Q one Q square बटे ए स्क्वायर, यह इसका रिजल्टेंट फोर्स हो गया। अब बात करें तो हम लोग एग्जाम्पल नंबर टू पर बात करेंगे। जैसे मान लेते हैं कि यहाँ स्क्वायर है, स्क्वायर के चारों साइड कौन सी होता है, बराबर होता है। यहाँ पर भी चार्ज क्यू है, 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 लेकिन सबका मैग्नीट्यूड अलग अलग है। कोई पॉजिटिव में हो तो कोई निगेटिव में हो सकता है। सॉरी, एक क्वेश्चन पर चर्चा कर रहे थे ना, तो यहाँ पर चारों चार्ज बराबर है, चारों चार्ज के बीच में यहाँ पर एक माइनस चार्ज लिए। अब यह देखिए ई रिपल्सिव फोर्स लगाएगा इसके साथ, तो इस पर हम लोग को काम करना है नहीं, इस पर काम करना है नहीं। टोटल जो देखेंगे सेंटर वाले, इस क्वेश्चन को फिर से हम रिपीट करते हैं, आपको कहीं पर समझ में नहीं आया होगा तो देख लेते एक बार। मान लेते कि एक स्क्वायर लिए, एक स्क्वायर लिए तो स्क्वायर का चारों साइड बराबर होता है, चारों साइड को ए ए मान लिए। अब ए ए मानने के बाद चारों कॉर्नर पर प्लस चार्ज क्यू वन का वैल्यू भी क्यू लिए, क्यू टू का वैल्यू भी क्यू लिए, क्यू थ्री का वैल्यू भी क्यू ए, क्यू फोर का भी वैल्यू क्यू लिए। अब इसके सेंटर पर जो डायगोनल का कटान बिंदु वहाँ पर एक माइनस चार्ज रख देते हैं और उस माइनस चार्ज पर लगने वाला टोटल फोर्स कितना है इसे बताना है हम लोग को। तो इस पर देखने के लिए हम लोग काम करेंगे तो माइनस चार्ज, माइनस चार्ज पर लगने वाला फोर्स के बारे में बात करना है। तो यह प्लस चार्ज इस माइनस चार्ज को खींचेगा, यह प्लस चार्ज भी इस माइनस चार्ज को खींचेगा और डिस्टेंस दोनों बराबर है, इसके कारण दोनों फोर्स भी बराबर होते हैं, एक दूसरे को कैंसिल कर देगा। सिमिलरली यहाँ पर Q one, Q one charge मानते हैं, इसको क्यू टू मानते हैं, तो क्यू वन के कारण लगने वाला माइनस चार्ज पर जो फोर्स होता, या क्यू वन के कारण लगने वाला यहाँ पर फोर्स जो होता वह क्यू टू के बराबर होता और दोनों यह दोनों अट्रैक्टिव फोर्स होता। यह इस माइनस चार्ज को ई प्लस चार्ज खींचता, इस माइनस चार्ज को इस माइनस चार्ज को ई प्लस चार्ज भी खींचता, इसका टोटल रिजल्टेंट जो हो जाता वह जीरो हो जाता। इस कारण से एफ ए बराबर, यहाँ पर फिगर से देखने से पता चलता है कि एफ ए बराबर ए के कारण जितना फोर्स लगता है उतना ही एफ सी के बराबर लगता है, जो कि ए यहाँ पर है और सी यहाँ पर बड़ा है, बराबर हो गया। उसी प्रकार डी के कारण जितना फोर्स लगता है उतना ही बी के कारण भी फोर्स लगता है। तो यह टोटल रिजल्टेंट फोर्स देखा जाए तो जीरो हो जाए, कहाँ से, तो सिमेट्री से, बाई सिमेट्री। अब हम बात करते हैं Coulomb's law in vector form, Coulomb's law in vector forms, Coulomb's law in vector form, Coulomb के नियम सदिश रूप में। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर एक वेक्टर आर वन मान लिए या are to मान लिए, इसको सही ढंग से समझा देते थोड़ा।
मान लेते यहाँ पर एक Q1 पॉइंट चार्ज लिए, Q1 पॉइंट चार्ज लिए, इसका कोऑर्डिनेट है X one comma Y one comma Z one. इस जगह Q2 चार्ज लिए, इसका कोऑर्डिनेट मान लिए X two comma Y two comma Z two, और इसके बीच के दूरी जो मान लिए वह वेक्टर आर के रूप में मान लिए। वेक्टर आर का दिशा Q1 से Q2 की ओर है, Q1 से Q2 की ओर है। अब पोजीशन वेक्टर देखा जाए Q1 का, तो Q1 का वेक्टर ओरिजिन से देखा जाए तो ओरिजिन से इसका जो दूरी है वह वेक्टर R1 मान लिए, और यहाँ पर Q2 का जो हो गया उसका वेक्टर R2 मान लिए, वेक्टर R2 मान लिए। अब हम लोग को कोऑर्डिनेट लिखना होगा vector form में Q1 का, तो हम लोग लिख सकते हैं आर वन बराबर इसका कोऑर्डिनेट से गुना कर देंगे तो आर वन बराबर X one I cap Y one J cap, यहाँ पर जेड वन है तो इसलिए Z one K cap. Similarly vector two का बात किया जाए तो वेक्टर टू यानी are to का बात किया जाए तो X two I cap Y two J cap Z three K cap. अब by triangle law of addition, triangle law of addition में हम लोग जानते थे कि लॉन्ग कॉट बराबर short cot. Triangle of addition first year में यानी इलेवेंथ में हम लोग पढ़े थे, वहाँ से देख सकते हैं कि जो हेड पर टेल हो, हेड पर एक का टेल हो तो दोनों का सम इसके अपोजिट के वेक्टर के बराबर होता है। तो यहाँ पर बाई ट्रायंगल ऑफ एडिशन क्या बोल सकते हैं, तो यह लॉन्ग कॉट बराबर शॉर्ट कॉट, तो vector R one plus vector R बराबर वेक्टर आर टू. यहाँ पर आर वन हमको वेक्टर आर का वैल्यू निकालना था कि आर का वैल्यू होता कितना है, तो आर का वैल्यू निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, आर वन को साइड करेंगे तो वेक्टर आर बराबर R two minus R one. अब चलिए इससे आगे बात करें तो वेक्टर आर का जब घटाएंगे इसमें से, तो हम लोग जानते हैं आई वाला को आई के साथ घटाते हैं, जे वाला को जे के साथ घटाते हैं, के वाला को के के साथ घटाते हैं। यहाँ से देखने से पता चलता है जब घटाएंगे तो यहाँ पर इसमें से घटाएंगे तो आई कॉमन ले लेंगे तो X two minus X one हो जाएगा। तो इसी प्रकार से आर बराबर X two minus X one I cap इसमें से घटाएंगे तो Y two minus Y one J cap, यहाँ पर इसको जब घटाएंगे तो क्या हो जाएगा Z two minus Z one K cap. हमको घटाना था are to में से आर वन, इसीलिए नीचे वाला में से हम लोग ऊपर वाला को घटा रहे हैं। अब इसका मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड के मतलब मॉड, और जब ये मॉड लगाते इधर रूट, और हम लोग आई वाला के स्क्वायर प्लस जे वाला के स्क्वायर प्लस के वाला के स्क्वायर कर देते हैं। सो आई वाला के स्क्वायर करेंगे तो X two minus X one का square plus Y two minus Y one का square plus Z two minus Z one का स्क्वायर, तो ये आ गया। अब बात करेंगे यूनिट वेक्टर का, तो यूनिट वेक्टर के बारे में हम लोग देख लेते हैं। यूनिट वेक्टर एन कैप बराबर वेक्टर ए बटे ए का magnitude. Similarly unit vector R cap बराबर जो हो जाएगा वह हो जाएगा वेक्टर आर बटे आर का मैग्नीट्यूड। अब फोर्स का बात करें Coulomb's law में, तो Coulomb's law में फोर्स का बात करते हैं तो वेक्टर एफ बराबर क्या हो जाएगा वन बटे four pi epsilon naught epsilon R Q one बटे क्यू Two Q one Q two बटे आर स्क्वायर. तो यह हो गया मैग्नीट्यूड। और इस पर जब वेक्टर लगाए तो इधर यूनिट वेक्टर एन कैप लिख देंगे, यानी इस स्टेप को आगे बढ़ाएंगे तो वेक्टर एफ बराबर वेक्टर एफ बराबर क्या हो जाएगा वन बटे four pi epsilon naught Q one Q two बटे R square. I unit vector N cap के जगह पर अब भी थोड़ा देर पहले हम लोग देखे थे वेक्टर आर बटे आर के मैग्नीट्यूड, तो यहाँ से डाल देंगे। अगला स्टेप में वेक्टर एफ बराबर वेक्टर एफ बराबर वेक्टर एफ बराबर क्या हो जाएगा तो क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर आर के बटे आर के मैग्नीट्यूड। अब इस आर से हम लोग इसमें गुना कर देंगे तो आर क्यू हो जाएगा। तो वेक्टर एफ बराबर जो हम लोग जाया जाएगा वन बटे four pi epsilon naught epsilon R Q one Q two बटे आर क्यू आर स्क्वायर गुने आर आर क्यू अब वेक्टर आर. इस प्रकार से हम लोग देख सकते हैं। यह Coulomb's law in vector form, Coulomb's law in vector forms, vector form, vector form में हो जाएगा। जैसे कि क्वेश्चन एक हम लोग को एस डब्ल्यू दिया जा रहा है, इसको आप लोग सोल्व कर लीजिएगा, यानी हम क्वेश्चन दिए थे उस क्वेश्चन को आप लोग भी सोल्व कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पर देखिए वेक्टर आर बराबर कितना हो जाएगा, तो वेक्टर आर बराबर जैसे कि हम लोग जानते हैं कि टू में से वन को घटा देंगे तो इसको घटाएंगे, यहाँ पर फाइव कूलम चार्ज है, यहाँ पर थ्री कूलम चार्ज है, फोर कूलम यानी इसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ है फाइव कूलम चार्ज का हुआ four three five sorry four two five दिया हुआ है, इसका दिया हुआ टू फोर सिक्स। तो हम लोग सबसे पहले आई वाला को आई के साथ घटाएंगे, जे वाला को जे के साथ, वेक्टर लिखने के बाद जैसे ऊपर क्वेश्चन दिया इसको सोल्व करेंगे तो कुछ ना कुछ आंसर आ जाएगा। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, फिर देखेंगे अगले वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे।